Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर। कहानी की शुरुआत लियो से होती है, जो बहुत ज्यादा दुखी थी क्योंकि उसकी सगाई टूट गई थी, जिसके साथ वो काफी समय से रिलेशनशिप में थी, पर उसने उसे धोखा दे दिया था। आज उसे लग रहा था कि वो सबसे बड़ी बेवकूफ है। लियो की कजन हू से बोलती है, थोड़ी सी पी लो, सारे दुख भूल जाओगी। वैसे अगर कॉल बॉय को बुलाना चाहो तो बुला सकती हो, तुम्हारा टाइम पास हो जाएगा। लियो अपने लिए एक लड़के को ऑर्डर कर लेती है। लियो रूम में पहुंच चुकी थी, तभी एक लड़का वहां आता है। लियो बोलती है, मुझे लगा नहीं था कॉल बॉय भी इतने हैंडसम होते हैं। मैं तुम्हें पैसे दूंगी, पर आज की रात तुम्हें मेरे साथ रहना होगा। लियो उस लड़के को किस करती है। लियो उसका फेस नहीं देख पाती, बस उसे उसका टैटू ही नजर आता है। मॉर्निंग में देखती है वो किसी लड़के के साथ है, तो जल्दी से भागने लग जाती है। बाहर उसे रिपोर्टर पूछ रहे होते हैं, क्या आपने किसी लड़की के साथ नाइट स्पेंड की है, क्योंकि आपकी एंगेजमेंट टूट गई है। लियो को यहाँ से भी भागना पड़ता है। लियो को फैमिली से बाहर कर दिया गया था। आंटी बोलती है, तुम दुखी मत हो क्योंकि तुम प्रेग्नेंट हो। लियो चार साल के बाद चाइना वापस आती है। तभी लिन यानी कि लियो के एक्स की कार आती है। लियो को लगता है ये उसके लिए आई है, पर हु के लिए आई होती है। लियो समझ जाती है हु से लिन ने शादी कर ली। लियो को अपने बेटे को किंडरगार्टन छोड़ने जाना था, तभी वो कार में वही टैटू वाले लड़के को देख लेती है। लियो सोचती है, इतनी एक्सपेंसिव कार कैसे अफोर्ड कर सकता है, कहीं से कोई अमीर लड़की तो नहीं मिल गई ना। चैन की नजर भी उस पर जाती है और वो सोचता है, क्या ये वही रात वाली लड़की है। लियो इंटरव्यू देने आती है, जहाँ वो मैनेजर वी को देखकर हैरान हो जाती है। एक्चुअली में वी पहले लियो के डैड की कंपनी में काम करता था। वी बोलता है, तुम्हारे डैड की कंपनी बैंकरप्ट हो गई है, इसीलिए कहीं जॉब करने आई हो क्या। लियो बाहर आ जाती है क्योंकि उसे वी पसंद नहीं था। तभी आंटी का कॉल आता है, किंडरगार्टन की फीस भरनी है। लियो को ये जॉब करनी ही पड़ती है। लियो की कलीग उसे बोलती है, तुम्हारी जॉब लगी है, तुम्हें ट्रीट देनी पड़ेगी। लियो बोलती है, क्यों नहीं। लियो जा रही होती है पर गलती से सीईओ वाली लिफ्ट में आ जाती है। लियो सीईओ को देखकर सोचती है, ये तो किसी डीमन से कम नहीं लगता। लिफ्ट से बाहर निकलते ही वो गिर भी जाती है। चैन को पता चल जाता है यही वो लड़की है। लियो पब में आती है, वी उसकी बेइज्जती करने लग जाता है। ये सू फैमिली की वही लड़की है जिसने कॉल बॉय के साथ रात बिताई थी। ये बहुत ही रिच है, जो चाहे वो ऑर्डर कर लो। लियो बाहर आती है। वी बोलते क्या हुआ। लियो समझ जाती है ये जानकर कर रहा है। वी बोलता है, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, पर उसके बदले में मेरे साथ रहना होगा। और रोमांटिक होने लग जाता है। लियो उसे थप्पड़ मार देती है, मैं इतनी भी गिरी हुई नहीं हूँ। तभी लियो उस टैटू वाले आदमी को देख लेती है और उसका पीछा करने लगती है। तभी बॉडीगार्ड उसे रोक लेता है। लियो सोचती है, क्या ये बॉडीगार्ड को भी अफोर्ड कर सकता है। लियो बोलती है, तुम वही हो ना। चैन ने मास्क पहना हुआ था, इसीलिए लियो को पता नहीं होता ये उसी का बॉस है। लियो को गुस्सा आता है, तुम्हारी वजह से मेरी लाइफ बर्बाद हो गई है। चैन बोलता, पर तुमने ही मुझे ऑर्डर किया था।
मैं तुम्हारे रूम में खुद नहीं आया था, इवन तुमने मुझे फोर्स भी किया था। वैसे तुम प्रेग्नेंट तो नहीं हो गई थी ना? लियो बोलती है नहीं, मैं कोई प्रेग्नेंट नहीं हुई थी। लियो सोचती है वैसे तो मैं सिंगल मोम बन गई हूँ और मेरा बेटा कितना क्यूट है। लियो बोलती है ठीक है, पर आज के बाद मुझे तुम्हारी शक्ल नहीं देखनी है। तभी आंटी का कॉल आता है, तुम्हारे बेटे की स्कूल की फीस भरनी है। लियो चैन को बोलती है तुम्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, मुझे पैसे दे के। चैन बोलता है कितने पैसे चाहिए? लियो सीधा चार मिलियन मांग लेती है। चैन बोलता है ये बताओ तुमने मुझे पहचाना कैसे? लियो बताती है तुम्हारे टैटू से। चैन पूछता है मेरा फेस याद नहीं है क्या? लियो बोलती है नहीं, रात थी ना और मैं ड्रंक भी थी। चैन बोलता है ठीक है, हर रोज मैं तुम्हें पाँच हजार दे दूंगा। तभी उसे मैनेजर वी का कॉल आता है, बिल पे किए बिना जाना मत। लियो बोलती है क्या तुम मुझे अभी थोड़े पैसे दे सकते हो? चैन बोलता है ठीक है। मॉर्निंग में भी चैन लियो को पैसे भेज देता है। लियो सोचती है अच्छा है, मेरे पास तो दूध खरीदने के भी पैसे नहीं थे। लियो शॉपिंग करने गई थी जहाँ बहुत सारे बॉडी गार्ड होते हैं, क्योंकि उस शॉपिंग मॉल का मालिक भी चैन होता है। बाऊ का डॉग चैन की कार में चला जाता है। बाऊ बोलता है सॉरी अंकल। चैन अपने असिस्टेंट को बोलता है देखो इस बच्चे को, ये अपने पेरेंट्स के पास तो जा रहा है ना। असिस्टेंट लियो का फेस नहीं देख पाता। लियो ऑफिस में लंच कर रही होती है, तभी वी आकर बोलता है इतना कम खाना क्यों खा रही हो, क्या डाइटिंग कर रही हो? लियो बोलती है तुमसे मतलब। लियो जा रही थी, वी साथ में चलता है। तभी चैन लियो को धक्का दे देता है। लियो खाना वी पर गिरा देती है। वी बोलता है ये क्या किया? लियो बोलती है सीईओ ने मुझे धक्का दिया। असिस्टेंट वी को बोलते है क्या हुआ तुम्हें? वी देखता है ये तो बॉस का असिस्टेंट है, इसलिए बोलता है मेरी ही गलती होगी। लियो डिनर पर घर आती है। बाऊ बोलता है फाई को कुछ हो गया है, मेरे साथ खेल ही नहीं रहा, एक्चुअली में फाई उसका डॉग है। लियो बोलती है तो मॉर्निंग में उसे हॉस्पिटल ले जाना। बाऊ फाई को हॉस्पिटल ले जाता है। लियो मॉर्निंग में चैन को मैसेज करती है पैसे कमा रहे हो, थोड़ा अपनी बॉडी का भी ध्यान रखना, क्योंकि रोज तुम किसी वुमेन के साथ होते हो ना। लियो चैन के लिए प्रोटीन वाली कैंडी भी लेती है और वो चैन को देते हुए बोलती है और भी पैसे कमाकर मुझे देना, इसीलिए तुम्हें दे रही हूँ। चैन लियो के क्लोज आता है और कुछ भी चाहिए क्या? लियो बोलती है नहीं। तभी दो लेडी उस रूम में आ जाती है और बोलती है गलती से आ गए। पर वो चैन को देखकर सोचती है ये कॉल बॉय है, कितना हैंडसम है, हमें तो यही चाहिए। लियो बोलती है नहीं मिल सकता है, इसको मैंने आज के लिए बुक कर लिया है। वो लेडी बोलती है पर हम भी तो रिच हैं। लियो बोलती है तो ज्यादा पैसे दे दो। वो लेडी दे भी देती है। लियो वो पैसे लेकर जाने लगती है। चैन बोलता है कहाँ जा रही हो? लियो बोलती है अच्छे से काम करना। बाहर आकर लियो को चैन की चिंता होने लग जाती है, पर चैन तो अंदर उन दोनों को पिटवा देता है। मॉर्निंग में लियो जा रही थी, तभी चैन की कार से लियो का एक्सीडेंट होने वाला था।
लियो लेट ऑफिस आती है। वे बोलता है इतनी लेट ऑफिस आई हो, तुम्हें क्या ऑफिस का टाइम नहीं पता? लियो बोलती है ये क्या बोले जा रहे हो? वे बोलता है तुम्हें सीईओ का स्विमिंग पूल क्लीन करना होगा। लियो सफाई करने लगती है, जिसे चैन देख रहा होता है। चैन जानकर अपनी रिंग पानी में फेंकता है और उसे बोलता है जाकर लेकर आओ। बेचारी लियो को जाना पड़ता है। पानी से वो रिंग लेकर आती है। चैन की नजर तो हटी नहीं रही होती और उसे बोलता है शावर ले लेना वरना ठंड लग जाएगी। लियो शावर लेने जा रही थी, तभी यहाँ वी आता है और लियो के साथ बदतमीजी करने लग जाता है। मुझे फंसा रही हो क्या? लियो बोलती है ऐसा नहीं है। तभी चैन आकर वी को पानी में धक्का दे देता है। वी बोलता है मैंने कुछ नहीं किया, यही मुझे फंसा रही थी। पहले ये बहुत रिच थी पर बाद में कॉल बॉय की वजह से गरीब हो गई है। चैन बोलता है तुम कुछ ज्यादा ही नहीं बोल रहे हो, तुम्हें निकाल दूं क्या? वी माफी मांगने लग जाता है। चैन बोलता है ठीक है, लास्ट चांस दे रहा हूँ। चैन लियो के क्लोज आता है पर अपना फोन लेने के लिए। लियो बोलती है अच्छा है अपना फोन लेने आया था, मुझे बचाने नहीं। लियो पब में जाती है पर वहाँ चैन नहीं था। लियो बोलती है उसे कुछ हो गया है क्या? लियो सोचती है कहीं उसे कुछ हो तो नहीं गया, और फिर सोचती है बाऊ बड़ा होकर अपने डैड के बारे में पूछेगा तो मैं क्या बोलूंगी, मैंने उसके डैड को बेच दिया। लियो एक लड़के को देखती है जिसने सेम मास्क पहना था। लियो को लगता है वो चैन है तो बोलती है तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो लड़का बोलता है आप कौन हो? उस लड़के की कस्टमर बोलती है मैंने आज रात के लिए पैसे दिए हैं। वो लड़का बोलता है मैं इस लड़की को नहीं जानता। वो लड़की लियो को मारने वाली थी पर चैन लियो को बचा लेता है। चलो बाहर चलते हैं। लियो बोलती है मुझे लगा तुम मर गए हो उस ओल्ड लेडी को सर्विस देते हुए। आज के बाद मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी, मुझे माफ कर दो। चैन लियो को कार में लाता है। लियो बोलती है क्या ये तुम्हारी कार है, कितनी एक्सपेंसिव लगती है। चैन बोलता है एक कस्टमर की है। लियो बोलती है क्या बात है, जरूर वो लड़की रिच होगी, तुम्हें तो बड़े अच्छे कस्टमर मिलते हैं। तभी लियो को खांसी आने लगती है। चैन बोलते है क्या हुआ? लियो बोलती है पहले तो मैं अपने बॉस की कार से मरती मरती बची हूँ, उसके बाद उस जालिम ने मुझे स्विमिंग पूल साफ करने को कहा और जानकर अपनी रिंग फेंक कर वापस लाने को कहा। इन सब चक्कर में मुझे कोल्ड हो गया है। बाद में एक बदतमीज आदमी भी मिला। इवन मेरी तो आज पब में भी लड़ाई हो गई। आज का दिन कितना बुरा था, पर वो सीईओ का बच्चा सबसे बुरा है। चैन अपनी बुराई सुने जा रहा था, बेचारा कुछ कह भी तो नहीं सकता था। लियो बोलती है वैसे तुम्हारे पास कितनी रिच वुमेन है। लियो उसे बोलती है अपनी लुक से ज्यादा लड़कियों को फंसाओ ताकि ज्यादा पैसे कमा सको। चैन बोलता है तुम कभी नहीं बदलोगी, निकलो कार से। लियो बोलती है तुम तो हर बात पर गुस्सा हो जाते हो। मॉर्निंग में ऑफिस में सभी लियो से दूर भाग रहे थे, तभी एक बंदा आके बोलता है तुम्हें क्लीनिंग डिपार्टमेंट में जाना है। लियो बोलती है पर क्यों, मैंने क्या किया है? वो बंदा बोलता है बॉस का ऑर्डर है, काम नहीं करना है तो निकलो यहाँ से। चैन का असिस्टेंट आकर बोलता है, उस वीडियो में आपने जिस बच्चे के बारे में कहा था उसका क्या करना है? चैन बोलता है, उस बच्चे को ढूंढो। लियो घर आती है, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। बाऊ अपनी मोम के लिए मेडिसिन लाता है, मोम आप इसे खा ले। बाऊ को लगता है उसके डॉगी ने यानी फाई ने गोल्ड खा लिया है, इसीलिए वो बीमार हो गया था। लियो बोलती है, फाई ये सब नहीं खा सकता। बाऊ बोलता है, मैं फाई को बाहर लेकर जा रहा हूँ। लियो ऑफिस में सफाई कर रही थी, तभी यहाँ उसका एक्स बॉयफ्रेंड आता है। लियो तो भाग जाती है, कहीं इसने मुझे देख तो नहीं लिया। तभी चैन आता है, मेरे लिए लंच लेकर आओ, वो भी दस मिनट में। लियो को गुस्सा आ रहा था, क्या मैं इसकी नौकर हूँ? लियो जैसे तैसे खाना लेके आती है, पर लिफ्ट खराब हो गई थी तो स्टेयर से जाती है। वो चैन के ऑफिस के बाहर थी, पर उसे चक्कर आने लगते हैं। तभी उसका एक्स बॉयफ्रेंड लिन उसे बचा लेता है, तुम ठीक तो हो ना? लियो लिन को इग्नोर करके चैन को लंच देने आती है। चैन बोलता है, तुम लेट हो। चैन खाने में भी नखरे दिखा रहा होता है, ये मुझे पसंद नहीं। लियो बोलती है, मत खाओ ना, मैं क्या तुम्हारी नौकर हूँ, जो खाना है खुद लेकर आओ। असिस्टेंट बोलता है, तुम सीईओ से ऐसे बात नहीं कर सकती हो। लियो बोलती है, ठीक है, मुझे ये जॉब नहीं करनी, तुम इस खाने को और अपने एटीट्यूड को अपने पास ही रखो। लियो बाहर आती है, लिन उससे बात कर रहा होता है, तुम इतने सालों तक कहाँ थी? लियो बोलती है, अब तुम्हारी शादी मेरी कजन हू से हो चुकी है, बात करने का क्या फायदा? लिन बोलता है, मैंने तुम्हें कॉल भी किए थे, क्या तुम मुझसे नफरत करती हो? लियो बोलती है, छोड़ो पुरानी बातों को, अब ऐसे प्रिटेंड करते हैं जैसे एक दूसरे को जानते नहीं है। लिन लियो को पैसे देता है। लियो बोलती है, मुझे नहीं चाहिए। लिन बोलता है, तुम यंग हो और सिंगल मोम भी, अपने बच्चे के बारे में सोचो। लियो बोलती है, तुम्हें कैसे पता चला मेरे बच्चे के बारे में, क्या तुम मेरा पीछा कर रहे थे? लिन बोलता है, नहीं। लियो बोलती है, आज के बाद मुझसे मत मिलना, इवन मेरे बच्चे के बारे में भी किसी को मत बताना। लियो चैन से मिलने पब में आती है और बोलती है, तुमने मुझे पैसे नहीं दिए, तुम्हें पता है मुझे कितने लोगों का पेट भरना पड़ता है। चैन बोलता है, कितनों का भरना पड़ता है। लियो के मुंह से निकलने वाला था अपने बच्चे के बारे में, पर फिर बात को टालते हुए बोलती है, मुझे अपने छोटे पपी का ध्यान रखना पड़ता है, इसीलिए पैसे भी चाहिए। लियो को कंपनी से कॉल आता है, आपको जॉब पर आना है। लियो बोलती है, क्या सीईओ ने कहा है? मैं आ जाऊंगी। लियो चैन को हक कर लेती है, मुझे जॉब मिल गई है, अब मैं बहुत पैसे कमाने वाली हूँ, वैसे तुम बहुत लकी हो। और लियो बोलती है, तुमने मुझे बीच रास्ते में छोड़ दिया था, मैं डर गई थी। चैन बोलता है, क्या मेरी याद आई थी तुम्हें? लियो बोलती है, ये तो रोमांटिक नॉवेल्स कुछ ज्यादा ही पढ़ता है, कहीं ये मेरे प्यार में तो नहीं पड़ गया है ना? पर कुछ भी हो जाए मुझे इसके प्यार में नहीं पड़ना है, क्योंकि मुझे इससे पैसे लेने हैं। लियो कंपनी में काम कर रही थी, एक आदमी उसे देखे जा रहा था। लियो के ऊपर बॉक्स गिरने वाला था, तभी लिन आकर लियो को बचा लेता है और इन सब में लिन को चोट लग जाती है। ये चैन भी देख लेता है।
और बोलता है आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। लियो बोलती है मैं भी चलती हूँ। ये सुनकर चैन को तो गुस्सा आने लग जाता है। चैन बाऊ से मिलने आता है। एक्चुअली में चैन का डेटा चोरी हो गया था। जिसने चोरी किया था वो बाऊ से टकराया था। बाऊ को लगता है चैन कोई किडनैपर है, इसलिए बोलता है किडनैपिंग करना इलीगल है अंकल। चैन का बॉडी गार्ड बोलता है ये बच्चा तो आपके जैसा ही लग रहा है। बाऊ से उस डेटा के बारे में पूछता है। बाऊ बोलता वो तो मेरे डॉग फाई ने खा लिया था। ये बात एक लड़का भी सुन रहा होता है। वो लड़का बाऊ के घर आता है। आंटी बोलती है क्या हुआ, कौन हो तुम? पर वो लड़का डाटा समझकर फाई का खिलौना ले जाता है। लियो भी घर आती है और पूछती है क्या हुआ। उस लड़के को चैन का बॉडीगार्ड पकड़ लेता है। बाऊ ने एसडी कार्ड अपने पास रख लिया था। लियो सोचती है मैं ये चैन को दे दूंगी ताकि मुझे प्रमोशन मिल जाए। अगले दिन लियो एसडी कार्ड देने चैन के ऑफिस के बाहर थी, लेकिन तभी उसे सुनाई देता है कंपनी के बॉडीगार्ड ने जानकर लियो पर बॉक्स गिराया था। बॉडीगार्ड अपना गुनाह कबूल नहीं कर रहा था। असिस्टेंट बोलता है पर सब रिकॉर्ड हो गया है, हमारे पास एविडेंस है, हम पुलिस को बुलाए क्या? बॉडीगार्ड बोलता है हाँ मैंने ही किया था। चैन बोलता है इसको पुलिस के हवाले कर दो। वो बॉडीगार्ड लियो को देख लेता है, तुम्हारी वजह से सब हुआ है, और उसे चाकू मार देता है। नेक्स्ट सीन में लियो चैन के घर थी। डॉक्टर उसे बोलती है आपको कुछ दिन आराम करना होगा। लियो देखती है एसडी कार्ड अभी भी उसी के पास था। तभी चैन आता है और बोलता है मुझे देखकर डर क्यों गई? लियो बोलती है ऐसा कुछ नहीं है, वैसे तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? चैन बोलता है क्योंकि तुम मेरी वजह से हर्ट हुई हो। लियो मेडिसिन का बिल पूछती है। चैन बोलता है तुम्हें हर बार बस पैसों की ही क्यों पड़ी होती है? लियो घर में कॉल कर कर बता देती है वो कुछ दिन अपने बॉस के घर रहने वाली है क्योंकि उसे चोट लगी थी। लियो चैन को भी कॉल करती है, कहाँ हो आजकल, काम के बारे में कुछ नहीं बताते, इवन पैसे भी नहीं भेज रहे हो। चैन बोलता है कोई मुझे ऑर्डर ही नहीं कर रहा। लियो बोलती है तो पब में जाओ ना, वहाँ पर कोई ना कोई अमीर लड़की जरूर मिल जाएगी, तुम उसके साथ अच्छे से रहना। चैन बोलता है मैं अपनी बॉडी सेल करता हूँ, मेरा कोई फ्यूचर नहीं है। लियो बोलती है ऐसा मत सोचो, किसी अच्छी रिच वुमेन को ढूंढो। चैन बोलता है वैसे तुम्हारा बॉस क्या कर रहा है आजकल? लियो बोलती है वो रिच और हैंडसम है पर रूड भी है, वो मुझे हर बार परेशान करता था पर आज मेरी केयर कर रहा है, शायद वो मुझे पसंद करने लगा है। चैन बोलता है तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? लियो बोलती है वो मेरी केयर कर रहा है, इवन वो मुझे हॉस्पिटल के बदले अपने घर लेकर आया है। चैन बोलता है फिर तो अच्छा है ना। चैन लियो के रूम में आता है और उसकी क्लोज आकर बुक लेने लगता है। लियो सोचती है ये जाना पहचाना क्यों लग रहा है। लियो को उसकी आंटी का कॉल आता है, यानी हु की मोम का, जो उसे डिनर पर इनवाइट करती है ताकि उसे जला सके। आंटी बोलती है अगर तुम नहीं आओगी तो मैं तुम्हारे बेटे के पास आ जाऊंगी। लियो अपनी फैमिली डिनर पर आती है। वो बोलती है क्या तुम्हें कोई शुगर डैडी मिल गया है? लड़कों को फंसाने में तुम तो वैसे भी माहिर हो। लियो बोलती है ऐसा नहीं है, ये मेरे बॉस का बॉडी गार्ड है, पर मैं तुम्हारी जैसी नहीं हूँ। हु की मोम उसे बोलती है चुप रहना, मैंने कुछ प्लान किया है। लियो के बारे में सभी बातें बना रहे होते हैं क्योंकि उसने कॉल बॉय के साथ नाइट स्पेंड की थी।
सभी बोलते हैं, इसने हमारी फैमिली का नाम बदनाम कर दिया है, इसी वजह से लियो के डैड ने सुसाइड भी कर लिया था। तभी हु की मोम और आग लगा देती है, इसका तो एक बेटा भी है। एक आंटी पूछ ही लेती है, तुम्हारा हस्बैंड क्या करता है बेटी? हु की मोम बोलती है, वो इसका हस्बैंड नहीं है, ये तो उस कॉल बॉय का बेटा है। सभी बातें करने लग जाते हैं। लियो बोलती है, तुम सबको इससे क्या? सभी चले जाते हैं। हु की मोम बोलती है, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ था। लियो बोलती है, जान के किया ना आपने ये सब? हु की मोम बोलती है, ऐसा कुछ नहीं है। लियो बोलती है, हु को मेरा बॉयफ्रेंड लिन पहले से ही पसंद था, इसलिए हमें अलग कर कर उसने उससे शादी कर ली। हु की मोम लियो को थप्पड़ मारती है, मेरी बेटी के बारे में कुछ भी मत बोलना। लियो घर आती है जो चैन भी देख लेता है और उसके फेस पर थप्पड़ के निशान देखकर बोलता है, लिन की फैमिली को तो मैं नहीं छोड़ने वाला। वो अपनी मोम के साथ नेकलेस की नीलामी में आती है जहाँ लियो भी थी। वो बोलती है, ये डायन यहाँ क्या कर रही है? मोम बोलती है, ऐसे मत बोलो। लियो चैन को बोलती है, क्या मैं चली जाऊँ, मुझे ठीक नहीं लग रहा है। चैन बोलता है, नहीं यहीं रहो। तभी लियो की नजर नेकलेस पे जाती है, ये कितना सुंदर है। चैन वो नेकलेस खरीद लेता है और लियो को गिफ्ट करता है। लियो लेने से मना करती है तो वो फेंकने वाला था, ये देखकर लियो लेने के लिए मान जाती है। लियो वॉशरूम में थी, तभी हु से धक्का दे देती है। चैन का बॉडी गार्ड बोलता है, आप यहाँ क्या कर रही हो? वो बोलती है, तुम एक बॉडी गार्ड हो, अपनी लिमिट में रहो। वो लियो की भी इंसल्ट करने लग जाती है। तभी चैन आ जाता है। चैन को देखने के बाद हु की मोम का तो रवैया ही बदल जाता है, वो तुरंत माफी मांगने लगती है। वो बोलती है, आप माफी क्यों मांग रही हो मोम? चैन मोम को बोलता है, ये तुम्हारी हस्बैंड की कंपनी के लिए अच्छा नहीं होगा, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। यह सुनकर हु की मोम उसे एक चाटा लगा देती है। चैन लियो से पूछता है, क्या तुम सच में किसी कॉल बॉय के साथ सोई थी क्या? लियो बोलती है, ये तो पास्ट है ना। लियो को लगा था चैन उससे प्यार करता है, इसीलिए बोलती है, हाँ ऐसा ही था, मैं कॉल बॉय के साथ थी। चैन बोलता है, मुझे पास से कोई फर्क नहीं पड़ता। लियो बोलती है, ये तो मेरे पीछे ही पड़ गया है, और उसे नेकलेस लौटा देती है। मैं एम्प्लॉय हूँ, मुझे ये नहीं लेना चाहिए। चैन बोलता है, चिंता मत करो, मैं तुम्हें कोई पसंद नहीं करता, बस ऐसे ही दे रहा था। चैन वो नेकलेस फेंक देता है। इवन लियो को भी कार से निकाल देता है। लियो बाहर निकलकर नेकलेस ढूंढने लग जाती है और वो उसे मिल भी जाता है। लियो चैन को वो कॉल बॉय समझकर कॉल करती है, मुझे यहाँ लेने आओ, मैं अकेली हूँ। लियो के साथ कुछ लड़के बदतमीजी करने लग जाते हैं, तभी चैन उसे बचा लेता है। चैन बोलता है, तुम्हें अपने बॉयफ्रेंड को बुलाना चाहिए था ना। लियो बोलती है, मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है, पर तुम मेरे बॉयफ्रेंड बनोगे क्या? चैन सोचता है, अभी थोड़ी देर पहले इसने मुझे रिजेक्ट कर दिया था, जबकि मैं इसकी नजरों में हैंडसम और रिच था, पर देखो अब मुझे ही प्रपोज कर रही है। एक्चुअली में लियो उसे नकली बॉयफ्रेंड बनने को बोल रही होती है। मुझे लगता है मेरा बॉस मुझे लाइक करता है, इसीलिए मैंने उसे बोल दिया मेरा बॉयफ्रेंड है। चैन पूछता है उसमें क्या प्रॉब्लम है, वो तो रिच भी है ना। लियो बोलती है, मैं उसे अफोर्ड नहीं कर सकती हूँ। लियो कंपनी में होती है, तब
तभी एक एम्प्लॉय आकर बोलता है, आपका प्रमोशन हो गया है।
लियो को लगता है उसने चैन को रिजेक्ट कर दिया था, इसीलिए चैन ऐसा कर रहा है।
वो एम्प्लॉय बोलता है, आपको चैन का असिस्टेंट बना दिया गया है।
लियो चैन को देखकर स्माइल कर रही थी। चैन अपने असिस्टेंट को बोलता है, क्या ये सच में स्माइल कर रही है? असिस्टेंट बोलता है हाँ। लियो मीटिंग में होती है जहाँ उसी डाटा की बात चल रही होती है। लियो सोचती है, मैं वो एसडी कार्ड चैन की टीम में डाल दूंगी और उसे मिल जाएगा और उसके बाद सब मेरी तारीफें करेंगे। लियो चैन को टी देती है, लेकिन चैन वो टी अपने पार्टनर को पिला देता है। बेचारे उस आदमी के गले में वो एसडी कार्ड फंस जाता है। लियो चैन को बोलती है, ये टी तो मैंने तुम्हें दी थी ना, तो तुमने उस डायरेक्टर को क्यों दे दी? चैन बोलता है, ये एसडी कार्ड कैसे मिला तुम्हें? लियो अपने बच्चे के बारे में उसे बताना नहीं चाहती थी, इसलिए बोलती है, मुझे अपने डॉग के पास से मिला था। चैन सोचता जरूर कुछ ऐसा है जो ये मुझसे छुपा रही है। फिलहाल वो उसे जाने के लिए बोल देता है। लियो बाहर आकर बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है और चैन को कॉल करती है, कॉल बॉय समझ के। चैन लियो के काफी नजदीक होता है और सोचता है, मैंने ये फोन अपने पास क्यों रखा है। लियो फोन की घंटी सुनकर सोचती है कहीं ये दोनों एक ही तो नहीं है। लियो फिर से कॉल करती है। चैन बोलता है क्या हुआ है? लियो बोलती है तुम मेरे फेक बॉयफ्रेंड बनने के लिए तैयार हो ना, तुम्हें अभी आना होगा, अच्छे से तैयार होकर आना। चैन बोलता है कहीं तुम्हारा बॉस मुझ पर गुस्सा ना करे। लियो बोलती है वो ऐसे किसी पर भी गुस्सा नहीं करता है। असिस्टेंट बोलता है अब आप क्या करोगे? चैन बोलता है मेरे पास प्लान है। चैन कंपनी से जा रहा था। लियो सोचती है मैंने गलत समझ लिया, चैन और कॉल बॉय अलग है। तभी लियो का बॉयफ्रेंड आता है। लियो की फ्रेंड बोलती है तुम्हारा बॉयफ्रेंड तो कितना हैंडसम है, पर ये मास्क क्यों पहना है? बॉयफ्रेंड बोलता है क्योंकि ये लियो को पसंद है। लियो बोलती है तुम आज इतने खुश क्यों हो, और वैसे तुम आज काफी अलग लग रहे हो। एक्चुअली में ये चैन नहीं होता, उसका फ्रेंड होता है जो एक नंबर का प्ले बॉय था। तभी चैन का कॉल आता है। चैन बोलता है मेरी वाली से फ्लर्ट मत करना। फ्रेंड बोलता है ठीक है, पर ये तो अच्छी दिखती है काफी। लियो को चैन यानी कॉल बॉय का मैसेज आता है। इवन उसने पैसे भी ट्रांसफर कर दिए थे। अब हमारा कोई रिलेशन नहीं है, अब मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड नहीं बन सकता हूँ। लियो परेशान हो जाती है। इवन उसे कॉल बॉय की याद आ रही थी। बाओ भी ये देख रहा था मोम को क्या हो गया है। लियो चैन को चाय देने आती है, तभी उसके शर्ट पर चाय गिर जाती है। लियो को याद आता है उस कॉल बॉय की बॉडी पर टैटू था, इसीलिए वो चैन की बॉडी पर टैटू देखने के लिए बोलती है मैं साफ कर देती हूँ, मुझे शर्ट दे दो। चैन बोलता है कोई जरूरत नहीं है। लियो को यकीन होने लगता है चैन और वो कॉल बॉय एक ही बंदा है। लियो डिनर कर रही थी, तभी एक पार्सल आता है जिसमें डेथ नोट था। लियो सोचती है मुझे कौन मारना चाहता है, कहीं मेरी आंटी यानी हु की मोम तो इसके पीछे नहीं है। लियो आंटी और बाऊ को बोलती है तुम दोनों को अब्रोड जाना होगा ताकि तुम सेफ रहो। लियो आंटी और बाऊ को भेज देती है। लियो कॉल बॉय को कॉल करती है पर वो नहीं उठाता। उसके बाद वो चैन को मैसेज करती है प्लीज मुझे बचा लो। तभी लियो के पीछे कोई लड़का आ जाता है। चैन सोचता है हो सकता है वो प्रॉब्लम में हो। वो लड़का लियो को मारने वाला था। लियो रूम में चली जाती है। वो लड़का लियो के रूम में आ जाता है।
लियो का फोन भी गिर गया था। लियो बोलती है, तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो? तभी आवाज आती है। लियो उस लड़के को धक्का दे देती है। लियो सोचती है, क्या मैं यहाँ से गिर जाऊं? अभी तो मैं यंग हूँ और मेरा एक बेटा भी है। तभी वो लड़का आ जाता है। लियो बोलती है, तुम मुझे मारना क्यों चाहते हो? वो लड़का बोलता है, एसडी कार्ड तुमने चैन को क्यों दिया था? तभी चैन आता है और उस लड़के को मारता है। लियो बोलती है, तुम इतने लेट क्यों हो गए? चैन बोलता है, तुमने अपना एड्रेस ही नहीं दिया था। चैन लियो को अपने घर लाता है। अब तुम थोड़े दिन यहीं रहना। लियो चैन के वॉशरूम में आती है ताकि उसका टैटू देखकर अपना शक दूर कर सके और गलत हाथ पकड़ लेती है। चैन बोलता है, क्या कर रही हो? लियो बोलती है, मेरा ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है, इसलिए उल्टा सीधा मत समझ लेना। लियो अपनी आंटी से बात कर रही होती है और अपने बेटे के बारे में पूछती है वो क्या कर रहा है। ये सारी बातें चैन ने सुन ली थी और पूछता है, ये बाऊ कौन है? लियो उसे सब कुछ बता देती है, वो मेरा बेटा है। ये सुनकर चैन भी उसे बता देता है, वही कोल बॉय है। तो सुनकर लियो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है क्योंकि उसकी फैमिली कंप्लीट हो गई थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।